जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं। और सभी छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर के छात्रों को मैं ये कहना चाहूंगा कि जिस प्रकार वो अपनी कर्म भूमि में मेहनत कर रहे हैं, पसीना बहा रहे हैं, मतलब कि फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं, उसी प्रकार जो है ईमानदारी के साथ अपने अध्ययन का स्तर भी बेहतर रखें। अब मैं ये क्यों बोल रहा हूं साथियों, तो याद रखिएगा, इससे पहले अगर देखा जाए छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का पेपर 2012 में संपन्न हुआ था, लेकिन अगर वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में देखें तो लगभग 2022 में परीक्षा होनी है, है ना। तो जो परीक्षा का स्तर होगा, जो कंपटीशन का लेवल होगा, जो क्वेश्चंस का लेवल होगा, जो एग्जाम का लेवल होगा, वो पिछली के पिछले बार की अपेक्षा अप होगा, मतलब कि बेहतर होगा। तो इसीलिए हमें अपना अध्ययन का स्तर क्या रखना है, बेहतर रखना है। आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। अब जो है हम एक लेखक के विचारों पे हम विमर्श करेंगे, मतलब विचारों को हम देखेंगे, उनके अनुभव को देखेंगे, देन उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो आइए देखिए, लेखक बोलता है कि जिसके पास उम्मीद है वह हार कर भी नहीं हारता है। बिल्कुल सही बात है साथियों। अगर देखा जाए छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर के विद्यार्थियों को, तो वो बहुत समय से निरंतरता अपनी बरकरार रखें और साथ में एक युद्ध स्तर पे मेहनत कर रहे हैं। उनके आपका मेहनत को, उनके डेडिकेशन को मेरा सलाम है। जैसे देखा जाए कि 2017 में सबसे पहले बिगुल बज चुका था, राजपत्र में प्रकाशित हो चुका था और आपका राष्ट्रपति ने अनुमोदन दे दिया था कि छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ की भर्ती, छत्तीसगढ़ पुलिस की भर्ती ली जाए, ठीक है, सब इंस्पेक्टर की भर्ती ली जाए। और अभी देखें तो आपका क्या हो गया है 2022। तो अभी भी छात्र जो है वो अपनी निरंतरता बनाए रखे हुए हैं और बेहतर तरीके से अपना तैयारी कर रहे हैं। आप अगर आसपास के मैदानों में, छत्तीसगढ़ के मैदानों में देखें तो वो अपनी निरंतरता अपनी बनाए हुए हैं और Competition Community उन्हें ऑल द बेस्ट कहता है और इसी प्रकार अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें। और जो ये सेशन चलने वाला है स्मार्ट स्टडी वे पे और एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट में, तो उसे फॉलो करके अपनी तैयारी को और बेहतर बनाएं और एक युद्ध स्तर पर तैयारी करते रहें। आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। तो आइए सत्र हम प्रारंभ करते हैं। देख सकते हैं साथियों कि छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर कोर्स जो है Competition Community आप लोगों के लिए लाया है, लेकिन इससे पहले हम जान लें कि छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर की भर्ती प्रक्रिया किन किन चरणों से होगी, किन किन चरणों में होगी, तो उसे हम समझेंगे। आइए अगर देखें साथियों कि छत्तीसगढ़ से एसआई का जो आपका एग्जाम है वो कुल जो है आपका पांच चरणों में संपन्न होने वाली है। एकदम आसानी से समझेंगे इसे, है ना, पांच चरणों में संपन्न होगी। पहला चरण जो कि मेजरमेंट का है और वो हो गया है कंप्लीट, है ना, सभी को मालूम है। देन उसके बाद आप देख सकते हैं कि आपका प्री का एग्जाम होगा और प्री का एग्जाम जो होगा वो आपका 300 अंक का होगा, जिसमें 100 प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रत्येक प्रश्न जो है 3 अंक के होंगे और इसमें माइनस मार्किंग नहीं है। क्लियर। देन उसके बाद आपका मेंस का एग्जाम होगा और मेंस का एग्जाम जो होगा वो आपका 3 पेपर होगा, जिसमें आपका जीएस रहेगा, आपका लैंग्वेज रहेगा और आपका एप्टीट्यूड और रीजनिंग रहेगा, ठीक है। और प्रत्येक परीक्षा जो होगी इसमें वो 200 अंक की होगी। देन उसके बाद आपका क्या होगा, फिजिकल।
और फिजिकल जो होगा वो 300 अंक का होना है, याद रखना है साथियों। और इसमें पांच इवेंट है, आप बेहतर तरीके से जानते हैं, इसीलिए जो है निरंतरता अपनी बरकरार रखें और साथ में जो है आप अपना फिजिकल कंप्लीट कर रहे हैं। देन उसके बाद इंटरव्यू है और इंटरव्यू के बाद जो है आपका क्या होगा, सिलेक्शन होगा। ठीक है, तो आसानी से हमने इसे समझा कि कितने चरण में होगा और कैसे कैसे इसकी प्रक्रिया है। ठीक है, तो अब जो है अब हम आगे बढ़ते हैं अपने सत्र की ओर। तो याद रखिएगा साथियों, भारत का भूगोल मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं और साथ में विश्व भूगोल भी डील करूंगा आप लोग के साथ। तो अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखनी है और जो ये एक महीने के ड्यूरेशन में जो चलने वाला है प्रोग्राम 25 जुलाई से 25 अगस्त तक के, इसे बेहतर तरीके से जो है कंप्लीट करना है और अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करना है। क्लियर? तो आइए देखें भारत के भूगोल में मैं आज का टॉपिक है, आज आप मतलब आप आज का जो आप लोगों का टॉपिक है वो है आपका भारत का भौगोलिक स्थिति एवं विस्तार और साथ में राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में हम जानेंगे। क्लियर? आइए हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि साथियों कि भारत का भूगोल हम पढ़ रहे हैं, तो भारत का भूगोल पढ़ने के साथ हमें याद होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि भारत के नक्शे में कौन-कौन सा राज्य किस जगह स्थित है। मतलब हमारे दिमाग में भारत का नक्शा जो है पूरी तरीके से सेट होना चाहिए। क्लियर? जब तक के दिमाग में नक्शा सेट नहीं होगा, भारतीय भूगोल पढ़ना जो है निरर्थक कहलाएगा। मतलब कि मैं ये कहना चाहता हूं कि आप जो है मैपिंग कर करके सारी चीजों को पढ़ें। क्लियर? तो मैं जब आप लोग को पढ़ा रहा हूं तो 100% कंसंट्रेशन के साथ आप मैपिंग करके सारी चीजें करेंगे, वीडियो को पॉज भी करके अपना मैपिंग बनाएंगे। तो अगर मान के चलिए मैं ये को बोल रहा हूं, अगर आप लोगों से पूछ दिया कि पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ है, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ है, तो आपको पता होना चाहिए कि पंचमढ़ी और पन्ना जो है आपका कौन से राज्य में है, आपका मध्य प्रदेश में है ना। तो इस प्रकार से हम मैप को देखते हैं। तो आइए मैप की बात हुई तो हम सबसे पहले जानते हैं भारत का क्षेत्रफल। तो याद रखिएगा साथियों, भारत का क्षेत्रफल जो है आपका बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। कितना है भारत का क्षेत्रफल? तो भारत का क्षेत्रफल है आपका बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर आपका है। ठीक है, अब तो ये है, लेकिन आपका पूरे विश्व का कितना प्रतिशत है? तो बत्तीस लाख सत्तासी हजार वर्ग किलोमीटर के साथ विश्व में जो है ये सातवां स्थान में है। लेकिन आपका अगर प्रतिशत पूछ दिया, जो कि मैंने आप लोग को बताया, तो आपका होगा दो दशमलव चार प्रतिशत। ठीक है, अब सातवां स्थान है भाई, पहला नंबर रशिया का है, क्लियर, रूस का है। तो अब जो है हम जानेंगे कि छत्तीस जो आपका भारत है, भारत के परिप्रेक्ष्य से और क्या क्या चीज जाने। यहां से सीधा प्रश्न पूछते हैं ना साथियों, याद रखना। ठीक है, अगर देखा जाए कि हम नक्शे का अध्ययन इस प्रकार से करते हैं, है ना, आपका नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, मतलब कि उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, है ना। तो इस अध्ययन से अगर देखें तो भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई देखेंगे तो आपका है बत्तीस चौदह किलोमीटर। कितना है आपका? तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। ये पॉइंट नहीं है ना भाई, ये पॉइंट नहीं है, पॉइंट नहीं है। तो क्या हो जाएगा आपका तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। अब उसी प्रकार हम देखें कि ईस्ट से वेस्ट या वेस्ट से ईस्ट की लंबाई कितनी है, तो याद रखना है आपका उन उनतीस तैंतीस किलोमीटर, मतलब आपका दो हजार, दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। तो यहाँ से सीधा सीधा प्रश्न पूछता है साथियों, तो इसे याद रखना है। अब हमने देख लिया क्षेत्रफल, जब हम जनगणना पढ़ेंगे तो भी इसकी भी चर्चा करेंगे, लेकिन भारत जो है अगर वैश्विक स्तर से देखें तो आपका क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सातवां सबसे बड़ा देश है, और अगर देखें कि जनसंख्या के दृष्टिकोण से तो भारत दूसरे नंबर का देश है, मतलब दूसरा सेकंड पोजीशन में है जनसंख्या के दृष्टिकोण से। और याद रखना है साथियों कि भारत में पूरे विश्व की जो है आपका कितनी जनसंख्या रहती है, सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। ठीक है, कहीं कहीं क्वेश्चन में है जो है सत्रह प्रतिशत भी पूछा जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो इतना हम अभी सबसे पहले इसके परिप्रेक्ष्य जानते हैं। आइए अब हम जो है, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था वीडियो में जब इसका प्रमोशन हो रहा था कि आपका सारा जो फॉर्मेट रहेगा एमसीक्यू फॉर्मेट में रहेगा और उसकी डिटेलिंग्स भी हम करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न है हमारा साथियों, भारत की भौगोलिक स्थिति है। अब भौगोलिक स्थिति क्या होती है भाई, याद रखना है पूरे विश्व को जो है आपका दो इमेजिनरी लाइंस, मतलब कि दो काल्पनिक रेखाओं में बांटा गया है, जिसके जिसे कहते हैं आपका अक्षांशीय रेखा और देशांतरीय रेखा। आइए पहले नक्शे में समझते हैं और इसका आंसर होगा आपका भारत जो है आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश तक के फैला है। और आपका अगर देशांतरीय स्थिति देखें या आपका इसका लॉन्गिट्यूड पोजीशन देखें तो आपका अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक के फैला है। तो इसका आंसर हो जाएगा साथियों बी। अब जो है इसे आसानी से हम समझते हैं, है ना। आइए ये वाला पोजीशन है, इसे भी समझ जाएंगे हम, अक्षांश रेखा क्या होता है और देशांतर रेखा क्या होता है। आइए देखें, देखो भाई ये रहा आपका पृथ्वी कुछ इस प्रकार से है और इसे जो है इमेजिनरी लाइंस, एक जो लाइन दिख रही है आपको खड़ी रेखा जिसे कि आपका लॉन्गिट्यूड लाइन कैसे कहते हैं, जिसके देशांतरीय रेखाएं कहते हैं जिसे, और जो आपका यहाँ दिख रहा है आपका लेटी हुई, इसे जो है आपका लेटीट्यूड लाइंस कहते हैं या आपका अक्षांशीय रेखा कहते हैं। तो अगर देखा जाए अक्षांशीय रेखा जो है एक मतलब पृथ्वी को दो भागों में विभक्त करती है, वो है आपका भूमध्य रेखा जिसे कि आपका जीरो डिग्री इक्वेटर कहा जाता है। क्लियर। देन उसके बाद ऊपर में दिखाई देगा आपको साढ़े तेईस डिग्री में आपको कर्क रेखा जिसे कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कह, कहते हैं आपका कितने में आपका साढ़े तेईस डिग्री। क्लियर। उसके बाद आपका नीचे में दिखेगा आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जिसे कहा जाता है आपका, सॉरी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है ना भाई, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है ये, है ना, मतलब आपका कर्क रेखा। और मकर रेखा को कहा जाता है आपका ट्रॉपिक ऑफ आपका कैप्रिकॉर्न, ठीक है, जिसे आपका साढ़े तेईस डिग्री में आपका फैला है। ठीक है। अब बोल रहा है कि bharat ki sthiti क्या है। अब यहां से देखें, इसे तो जीरो डिग्री मान लिया किसे हमने, लेटीट्यूड लाइन को, लेकिन आपका अगर देशांतरीय रेखा देखें तो आपका है जीरो डिग्री ग्रीनविच से।
ठीक है, आपका इसे कहते हैं जीरो डिग्री या आपका 180 डिग्री देशांतर या आपका लॉन्गिट्यूड लाइन। यहां से देखें अगर इसका पोजीशन तो इधर इस आपको दिखाई दे रहा होगा साथियों कि अगर देशांतरीय रेखा से देखें तो ये जीरो डिग्री मानते हैं तो ये हो गया आपका ईस्ट वाला पोजीशन मतलब पूर्वी क्षेत्र, और इसका हो गया है वेस्ट वाला पोजीशन मतलब कि पश्चिमी क्षेत्र। तो इसे ही बताया है कि आपका भारत अगर इस तरफ स्थित है इस प्रकार से चतुष्कोणीय दृष्टिकोण से अगर देखें तो यहां दिखेगा आपको आठ डिग्री चैनल, आठ डिग्री चार मिनट्स से लेकर आपका यहां दिखेगा आपका 37 डिग्री 6 मिनट तक के, ठीक है। वैसे अगर देशांतरी विस्तार देखें इसका तो ये आपका पूर्वी, जैसे कि मैंने मैं आप लोग को बताया, तो ये हो जाएगा आपका कितना, आपका संतानवे पच्चीस डिग्री। यहां से संतानवे होगा तो यहां से क्या होगा आपका अड़सठ डिग्री, अड़सठ डिग्री आपका सात मिनट। क्लियर। तो इस स्थिति में ये भारत जो है फैला हुआ है, तो हमें इस प्रकार से आपका समझना है। अब इसे तो हमने ईस्ट वेस्ट में बांट लिया, लेकिन याद रखिएगा जो अक्षांशीय रेखा है वो उत्तर और दक्षिण में भी आपका मतलब आपका विभाजित है। तो वो किस प्रकार से है, यहाँ देख सकते हैं ये नॉर्थ पोजीशन और ये हो जाएगा आपका साउथ पोजीशन। इसीलिए जो है कहा जाता है भारतीय भारत जो है वो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, मतलब का मतलब क्या, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आपका स्थित है। क्लियर। आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी और ये क्वेश्चन आप लोग का क्लियर हो, होगा हुआ होगा। ठीक है, आगे बढ़े। ठीक है, तो आइए नक्शे में एक बार बना लेते हैं। तो यहां से क्या बताया हूं मैं आप लोग को, संतानवे और 25 डिग्री, ठीक है, और यहां से क्या बताया आप लोग को, अड़सठ डिग्री सात मिनट। यहां कितना है आपका सैंतीस डिग्री छह मिनट, और यहां आपका कितना है आठ डिग्री चार मिनट। क्लियर है। तो इस प्रकार से इसका भौगोलिक स्थिति जो है और विस्तार भी इसी प्रकार से है। आगे बढ़े, आइए अब देखें कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होके गुजरती है। याद रखिएगा साथियों, कर्क रेखा जो है भारत के आठ राज्यों से होके गुजरती है। यहां देख सकते हैं आप ऑप्शन में कि भारत के आठ राज्यों से होके गुजरती है। तो आइए पहले हम नक्शे में समझे थे उसकी ओर चलता हूं। तो यहां देखिए <coughs> मैंने बताया आपको ये वाली रेखा फिर से बता देता हूं। ये आपका भूमध्य रेखा जीरो डिग्री इक्वेटर, देन उसके बाद नीचे में आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री में मतलब मकर रेखा, और ऊपर में है आपका ट्रॉपिक ऑफ आपका कैंसर जो कि कितना है साढ़े तेईस डिग्री। और भारत याद रखिएगा साथियों कुछ इस प्रकार से फैला हुआ है, चतुष्कोणी माने तो ऐसा, ठीक है, माने तो इस प्रकार से आपका बटा हुआ है। तो आइए ये अगर भारत को इस प्रकार से प्रतिच्छेद करता है या आपका बांटता है तो ये कैसे होगा आपका नक्शे में समझे, आठ राज्य कैसे होंगे। तो ये मैं आप लोग को दिखा देता हूं, ये छत्तीसगढ़ भी रहेगा ना इसमें, ठीक है, फिर आपका त्रिपुरा और मिजोरम। तो याद रखिएगा गुजरात में सबसे पहले प्रवेश करेगा, ये प्रवेश करेगा ऐसा है कि गुजरात में सबसे पहले इसकी एंट्री होगी। देन उसके बाद आपका दिखेगा राजस्थान, राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद आपको मिलेगा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद आपको झारखंड दिखाई दे रहा है, झारखंड के बाद याद रखिएगा साथियों आपका पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल के बाद त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये सीक्वेंस हमें याद होना चाहिए। तो इस प्रकार मैप ओरिएंटेड सारी चीजें हमें कवर करना है। क्लियर है? मैप बना बना के सारी चीजें जो है आप प्रैक्टिस करिए। आगे बढ़ते हैं, आइए। तो आठ राज्य कौन कौन से समझ में आ गया। सबसे पहले गुजरात है, फिर राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, तीन हो गए। फिर उसके बाद आपका छत्तीसगढ़ चार, फिर उसके बाद आपका कौन आ जाएगा, मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद कौन सा आएगा आपका झारखंड, झारखंड हो गया पांच, छह हो गया आपका पश्चिम बंगाल, और सात हो गया त्रिपुरा, और आठ हो गया आपका मिजोरम। क्लियर है? आगे बढ़े। अगला क्या है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान है। जैसे मैंने आप लोग को बताया तो विश्व के देशों में कौन सा स्थान है आपका, सातवां सबसे बड़ा देश है आपका। और पहला नंबर का कौन है, पहला नंबर का है रूस। क्लियर? आगे बढ़े। अब देखिए भारत, भारतीय मानक देशांतर है। देखो भाई इसे कहा जाता है आपका इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, ठीक है, आईएसटी, ठीक है, जिसे आपका कहा जाता है भारतीय मानक समय रेखा। तो अब ये कितने कि, किस आपका स्थिति में है, तो साथियों बात कुछ इस प्रकार से है। आइए नक्शे में फिर से एक बार समझें। कहाँ है नक्शे महोदय, ये रहे, ठीक है। देखो भाई जैसा कि मैंने बताया कि देशांतरीय रेखा का भी एक जीरो डिग्री वाला लाइन है, ठीक है, और वो कौन सा है आपका ग्रीनविच, यहाँ मान लेते हैं, ठीक है। तो ये कहा जाता है आपका जीएमटी टाइम, ठीक है। आपने मोबाइल में देखिएगा जीएमटी टाइम शो करेगा, ठीक है। इसका फुल फॉर्म जो है आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। तो आपका भारत स्थित है कहाँ, उत्तरी गोलार्ध में, कर्क रेखा के बीच यहाँ, ठीक। तो यहाँ जो टाइम होगा, मतलब पृथ्वी जो है अपने अक्ष में वामावत घूमती है, पूर्व की ओर घूमती है, इस तरफ घूमती है, तो इस तरफ जो है सबसे पहले सूर्य उदय होगा। अगर सूर्य महोदय यहाँ है, अगर पूर्व की ओर पृथ्वी को घुमाओगे तो सबसे पहले प्रकाश कहाँ पड़ेगा आपका, इंडिया की तरफ, ठीक है। अगर घूम के वापस आएगी तो घूमेगा तो ये इस स्थिति में आ जाएगा, ग्रीनविच उधर चले जाएगा, तो सूर्य उदय सबसे पहले कहाँ होगा, इंडिया में होगा। तो पृथ्वी वामावत घूमने के पश्चात जो है आपका जब सूर्य का उदय होता है तो समय का जो है ये वाले टाइम से और आपका आईएसटी टाइम से अंतर होता है, अगर देखा जाए तो साढ़े पाँच घंटे का। कितने घंटे का होता है, ओहो पूरा मिट गया, क्षमा चाहूंगा साथियों। ये हो गया जीरो डिग्री इक्वेटर, देन उसके आपका जीरो डिग्री इक्वेटर का तो काम नहीं है, ये हो गया आपका ग्रीनविच, ठीक है, जिसको जीएमटी टाइम कहा जाता है, और इसी का आंसर देना है आप लोग को कमेंट बॉक्स में। और ये हो गया आपका आईएसटी लाइन जो कि आपका कितने डिग्री में है, साढ़े बयासी डिग्री में, ठीक है। ये आपको ऐसे भी दिखेगा, बयासी डिग्री थर्टी डिग्री होगा ना, थर्टी मिनट, इस प्रकार से भी नजर आएगा। तो आपका अगर अंतर देखें आपका जीएमटी टाइम से आईएसटी टाइम का अंतर देखें अगर, तो याद रखिएगा साथियों आपका है साढ़े पांच घंटे, ठीक है। कितने, ओहो पचास लिख दिया भाई, साढ़े पाँच का से वैसे जाता है ना, कितना हो जाएगा आपका? साढ़े पाँच घंटे, मतलब पाँच घंटे तीस मिनट। क्लियर है? तो ये याद रखना है कि जीएमटी टाइम और आपका आईएसटी टाइम में कितने का अंतर है, साढ़े पाँच घंटे का। और इसे यहाँ से तय ना करके अपने क्षेत्र से तय किया गया है, इसीलिए जो है इसे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहा जाता है और श्रीलंका भी इसे यूज करता है। क्लियर है? तो आइए ये साढ़े बयासी डिग्री अगर चैनल देखें तो कुछ इस प्रकार से है। कहाँ गया भाई प्रश्न महोदय? ये रहा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, कहाँ से शो किया गया है आपका? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, देशांतर से। क्लियर? ठीक है, मतलब कि आपका ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड पोजीशन से। ठीक, अब जो है एक प्रश्न बनता है कि आपका ये लाइन जो है भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो याद रखना है साथियों भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है आईएसटी। अगर मैं यहाँ से गुजारूँ साढ़े साढ़े बयासी डिग्री चैनल को तो आपका इस प्रकार से, तो यहाँ देख सकते हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और आपका उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, पांच राज्यों से होकर गुजरती है आपका इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। अब पूछेगा क्वेश्चन कि एक दूसरे को कहाँ काटती है कर्क रेखा और आपका आईएसटी टाइम, तो याद रखिएगा छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले को आपका काटती है आपका आईएसटी लाइन और आपका कर्क रेखा। क्लियर है? आगे बढ़े, ये हो गया भैया अपना प्रश्न। आगे बढ़ते हैं साथियों। अब है डूरंड लाइन किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती है, तो अफगानिस्तान के साथ भारत के साथ, अफगानिस्तान के साथ जो है डूरंड लाइन अपना जो है सीमा का साझा करती है। आइए नक्शे में देखें। दरअसल बात कुछ इस प्रकार से है साथियों कि आपका अठारह सौ तिरानवे के दशक के समय में ये लाइन खींची गई थी। ठीक है, कहाँ आपका ये रहा, आपका इस टाइप से बांट देते हैं आपका, ये रहा अफगानिस्तान और अफगानिस्तान वाले क्षेत्र को क्या कहा जाता है, डूरंड लाइन। ये कब बांटा गया था आपका अठारह सौ तिरानवे में। ठीक है, सर मार्टिमर डूरंड के डूरंड के नेतृत्व में, मतलब कि आपका मार्टिमर डूरंड की अध्यक्षता में इसे जो है विभाजित किया गया था अफगानों के आपके सलाह से। क्लियर? तो आपका एक प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि इस समय आपके भारत के वायसराय कौन थे? याद रखना है इस समय आपके भारत के वायसराय थे आपके लैंसडाउन, मतलब कि आपका लॉर्ड लैंसडाउन इस समय जो है आपके भारत के क्या थे, वायसराय थे। क्लियर? अब देखो यहाँ देख लेते हैं अफगानिस्तान हो गया भाई। वैसे ही आपका उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान के साथ सीमा बना का विभाजन हो गया सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में। ठीक है, तो इसे कौन सा लाइन कहा जाता है, सिरिल रेडक्लिफ की अध्यक्षता में आपका उन्नीस सौ सैंतालीस में याद रखना है क्या हो गया आपका भारत और पाकिस्तान का बंटवारा। ठीक, उसके बाद यहाँ देखेंगे सर हेनरी मैकमोहन की अध्यक्षता में आपका उन्नीस सौ चौदह में आपका उन्नीस सौ चौदह में किसके साथ, चाइना के साथ आपका बांटा बांटा गया किसका आपका रेखा।
है ना, बॉर्डर। तो ये यहाँ दिखेगा आपका 1914 में खींचा गया था मतलब, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आपका नेपाल, और ये हो गया भूटान। फिर उसके बाद बांग्लादेश जो है पूर्वी पाकिस्तान कहलाता था, तो बांग्लादेश अगर पूर्वी पाकिस्तान कहलाता था तो इधर का भी लाइन क्या कहलाएगा आपका, रेड क्लिफ लाइन कहलाएगा, ठीक है। अब देखिए साथियों, यहाँ बात बनती है कि आपका भारत जो है वो किसके साथ सबसे ज्यादा सीमा बनाता है और किसके साथ जो है सबसे कम सीमा का साझा करता है, मतलब कि आपका लंबाई के अनुसार। तो याद रखिएगा जो बांग्लादेश है आपका, बांग्लादेश जो है, बांग्लादेश, ठीक है, ऐसे लिख देता हूँ भाई, सब कैपिटल लिया हूँ। तो बांग्लादेश के साथ सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी सीमा का साझा करता है कौन, भारत। फिर उसके बाद है आपका चाइना सेकंड नंबर में, फिर उसके बाद थर्ड नंबर में आता है आपका पाकिस्तान, ठीक, पाकिस्तान आता है थर्ड नंबर में। फिर उसके बाद जो है आपका नेपाल, फिर उसके बाद दूसरी, दूसरे राज्य जो है उस प्रकार से सीमा बनाती है। तो सीमाओं से भी प्रश्न पूछा जाता है, तो याद रखिएगा मैप बार बार जो बना के प्रैक्टिस करना है उसे नहीं भूलना है। वीडियो को पॉज करिए, मैप बना के सारा चीज याद करते जाइए। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, आइए कौन से प्रश्न की ओर थे भाई हम लोग, अफगानिस्तान। तो समझ में आ गया अफगानिस्तान। अब आगे बढ़ते हैं, कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है? तो याद रखिएगा म्यांमार के साथ भारत के चार राज्य स्पर्श करते हैं। कौन कौन से? अरुणाचल प्रदेश हो गया, मणिपुर, नागालैंड हो गया, मणिपुर हो गया और आपका मिजोरम हो गया। तो अरुणाचल प्रदेश सबसे ज्यादा जो है सीमा का साझा करता है और म्यांमार के बॉर्डर को कहा जाता है आपका बर्मा बॉर्डर, और बर्मा बॉर्डर जो है आपका अरुणाचल प्रदेश के ऊपर से स्टार्ट होता है। ये समझ लेते हैं इसे नक्शे में। नक्शा बार बार मैं उपयोग करता हूं इसीलिए कि नक्शे का उपयोग करके ही आप जो है भारतीय भूगोल पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर है। ये वाला क्षेत्र हो गया और यहाँ तक के फैला है। ये अराकान योमा की पर्वत है, हम लोग जब पर्वत श्रृंखला की क्लास करेंगे तो उसमें देखेंगे। तो अरुणाचल प्रदेश, फिर नागालैंड, फिर आपका मणिपुर, फिर उसके बाद मिजोरम। क्लियर है? तो ये याद रखना है। तो ऐसे जो है आपको नक्शे से भी प्रश्न देखने को मिलेंगे, तो याद रखिएगा, अपने अध्ययन का स्तर बेहतर बनाए रखें। आगे बढ़ते हैं कि भारत अपने पड़ोसी देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा का विस्तार का आरोही क्रम क्या है? पहले बताया था कि बांग्लादेश, बांग्लादेश के बाद आपका कौन है, चीन है, फिर उसके बाद पाकिस्तान है, तो उसी क्रम से होगा। आरोही क्रम बता रहा है, मतलब कि आपका क्या बताना है, सबसे छोटा पहले बताना है, फिर उसके बाद सबसे बड़ा सीमा किसके साथ बनाता है, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि आपका सबसे बड़े से जाते हैं, बड़ा सा लास्ट में होगा, तो नेपाल के साथ तो बनाता नहीं है, चीन के साथ सेकंड नंबर में, बांग्लादेश, बांग्लादेश, बांग्लादेश दो जगह दिख रहा है, फिर चीन है, यहाँ भी चीन है, पाकिस्तान है, नेपाल है, तो ये गलत होगा, तो ये क्या हो जाएगा आपका आंसर। क्लियर है? आगे बढ़े, आइए अगला है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमाएं भूटान राष्ट्र के साथ नहीं मिलती? ओके, देख लेते हैं। तो देखो भाई, अगर मैप याद होगा तो हम बेहतर तरीके से याद रखेंगे, तो मैप अपने सामने जरूर रखें। तो सिक्किम के साथ भूटान अपनी सीमा का साझा करता है, अरुणाचल प्रदेश के साथ करता है क्योंकि मुझे नजर आ रहा है, पश्चिम बंगाल के साथ भी करता है, मेघालय के साथ नहीं करता है। आइए नक्शे में देख लेते हैं।
मेघालय नीचे है ना भाई, कहाँ गए नक्शे महोदय, ये रहे नक्शे महोदय, क्लियर, इसे मिटाल रहा हूँ। तो देखो ये आपका अरुणाचल प्रदेश के साथ भूटान मिल गया, सिक्किम मिल गया, ये पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र यहाँ दिखाई दे रहा है। तो मेघालय जो है वो नहीं मिलता किसके साथ, तो आपका भूटान के साथ। क्लियर है, आगे बढ़े। तो मैप ओरिएंटेड चीजें याद रखनी है, साथ में जो है राज्यों का राज्यपाल भी याद करते जाना है। आगे बढ़े, प्रश्न सीधा पूछता है, तो वर्तमान में अगर कोई इधर उलट फेर हुआ होगा अगर राज्यपालों से, तो उसे याद रखना। जैसे उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है, राज्यपाल कौन है, तो याद रखिएगा आनंदीबेन पटेल जो है उत्तर प्रदेश की राज्यपाल है। ठीक, छत्तीसगढ़ का राज्यपाल तुरंत जो है कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, एकदम सरल सा आंसर पूछा, क्वेश्चन पूछा हूं। भारत का वह कौन सा स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर तीनों मिलते हैं? याद रखिएगा कैप कैमोरिन या आपका कैमोरिन अंतरिम या आपका कन्याकुमारी, यहाँ ऑप्शन होगा, तो ये होगा कन्याकुमारी। यहाँ जो है भारत के तीन जो है आपका समुद्री क्षेत्र जो है आपका सागर जो है मिलते हैं, और वो इस प्रकार से आइए नक्शे में हम देखें। कहाँ गए भाई नक्शे महोदय, ये रहे नक्शे महोदय। तो अगर इसे इस प्रकार से हम देखें, ओहो ये नहीं मानेंगे क्या, ये नीचे वाला क्षेत्र जो है आपका हिंद महासागर का है, ये आपका हो गया अरेबियन सी, ठीक है, अरेबियन सी वाला क्षेत्र मतलब कि आपका अरब सागर, और ये है बे ऑफ बंगाल मतलब बंगाल की खाड़ी। ये तीनों एक जगह मिलते हैं कहाँ भाई, आपका कैमोरिन अंतरिम या आपका कैप कैमोरिन या आपका क्या याद रखना है कन्याकुमारी में। क्लियर है, तमिलनाडु, ठीक है, कहाँ स्थित है, तो तमिलनाडु में। आगे बढ़े, चलो भाई नौ नंबर क्वेश्चन हो गया, नौ नंबर क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़ते हैं। किसके द्वारा भारत श्रीलंका से अलग होता है? तो किसके द्वारा भारत श्रीलंका से अलग होता है, तो याद रखना है साथियों आपका पाक जल डमरू मध्य, पाक जल डमरू मध्य के द्वारा जो है भारत जो है श्रीलंका से अलग होता है। आप देख सकते हैं यहाँ साथियों कुछ इस प्रकार से कि अगर ये नक्शा लिया जाए और यहाँ श्रीलंका दिखाई दे रहा है, तो यहाँ वाला जो क्षेत्र है इसे ही कहा जाता है पाक जल डमरू मध्य या पाक स्ट्रीट भी इसे कहा जाता है, तो इसे याद रखना है। क्लियर, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है हमारा, भारत के निम्नलिखित कौन से राज्य की सीमा अधिकतम राज्यों की सीमाओं से मिलती है? तो याद रखिएगा साथियों कि उत्तर प्रदेश जो है कि टोटल जो है आपका आठ राज्यों से मिलता है। अब वो किस प्रकार से, आइए नक्शे में फिर से देख लें। नक्शा देखना जरूरी है, मैं बार बार नक्शे की तरफ लेके जा रहा हूँ। ये दिखाई दे रहे हैं उत्तर प्रदेश महोदय, तो ये आपका पहला उत्तराखंड हो गया, दूसरा हो गया आपका हिमाचल प्रदेश, तीसरा हो गया आपका हरियाणा, और चौथा हो गया आपका राजस्थान, पांचवा हो गया मध्य प्रदेश, और छत्तीसगढ़ जो है आपका मिलता ही है, छठवां हो गया छत्तीसगढ़, सातवां हो गया आपका झारखंड, और आठवां हो गया आपका बिहार। और साथ में हमारे देश की राजधानी जो कि आपका दिल्ली है वो भी इसी क्षेत्र से आके मिलती है। तो सबसे ज्यादा जो है राज्यों के साथ सीमा बनाता है कौन, उत्तर प्रदेश। आगे बढ़े, तेलंगाना किसके साथ अपनी सीमा का साझा नहीं करता? तो आइए देख लेते हैं भाई, तमिलनाडु के साथ पहले ही ऑप्शन होगा जो कि तमिलनाडु के साथ अपनी सीमा का साझा नहीं करता, मुझे नक्शे में सीधा दिखाई दे दिया। आंध्र प्रदेश के साथ करता है, छत्तीसगढ़ के साथ करता है, कर्नाटक के साथ करता है और महाराष्ट्र के साथ करता है। तो तमिलनाडु के साथ जो है अपनी सीमा का साझा नहीं करता। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है, जापान को पारंपरिक रूप से सूर्योदय की भूमि के तौर पे जाना जाता है, भारत के किस स्थान को सूर्योदय की भूमि के नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा साथियों, अगर देखें वैश्विक स्तर से तो जो आपका जापान है उसे सूर्योदय की भूमि कहा जाता है। कहा जाता है कि वहां सबसे पहले सूर्य का उदय होता है। और याद रखिएगा कि भारत के दृष्टिकोण से अगर समझे तो आपका किबिथू नाम की जगह में सबसे पहले जो है सूर्य का उदय होता है, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और आपका सबसे बाद में सूर्योदय कहाँ होता है? तो गौर माता नाम की जगह है जहाँ सरकी कहा जाता है जिसे, जो कि गुजरात में स्थित है, वहाँ सबसे अंतिम रूप से आपका सूर्योदय होता है। तो अरुणाचल प्रदेश जो है आपका इसका आंसर होगा। क्लियर है? बताया था पृथ्वी अपने अक्ष पे वामावर्त घूमती है आपका पूर्व की ओर, तो पूर्व की ओर सबसे पूर्वी राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश है। तो अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले सूर्योदय होगा। क्लियर है? आगे बढ़े। अगला है, भारत के किस शहर को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो याद रखिएगा साथियों कि भारत का अगर मैनचेस्टर कहा जाएगा तो वह अहमदाबाद, लेकिन उत्तर भारत का मैनचेस्टर जो है वो कानपुर है, और दक्षिण भारत का अगर मैनचेस्टर कहा जाएगा तो वो आपका कोयम्बटूर है। तो इसका आंसर क्या होगा? सीधा पूछा है क्या है आपका भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद। और किस लिए जाना जाता है? तो सूती वस्त्र उद्योग के लिए ये बेहतर है, इसीलिए जो है इसे मैनचेस्टर कहा जाता है। आगे बढ़े। अगला है कि इस प्रकार से याद रखना है इन सब सारी चीज़ों को। ये प्रश्न में सीधा जो आपके परीक्षाओं में सीधा सीधा प्रश्न इसका पूछा जाता है। तो ईश्वर का निवास स्थान प्रयाग है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे तुरंत बैठ के यहीं याद करिए। क्लियर। सात टापुओं का नगर मुंबई है, ठीक है, जो कि आपका किसकी राजधानी है? आपका महाराष्ट्र की राजधानी है। अंतरिक्ष का शहर बेंगलुरु जो कि कर्नाटक की राजधानी है और इसे सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है और आपका इलेक्ट्रॉनिक शहर भी कहा जाता है। पूर्व का वेनिस जो है कोच्चि है। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद है। गुलाबी शहर कहा जाएगा तो जयपुर। जयपुर किसकी राजधानी है? आपका राजस्थान की राजधानी है, गुलाबी शहर कहा जाता है इसे। क्लियर है? बहुत ही मनमोहक मतलब आपका ये राजधानी क्षेत्र है, ठीक है। घूमने जाएंगे तो बहुत ही आप मतलब प्रफुल्लित हो जाएंगे। क्लियर। देन उसके बाद आप देखें कि भारत का हॉलीवुड मुंबई को कहा जाता है। उसके बाद है फलोधानों का स्वर्ग सिक्किम है। किंग ऑफ डेक्कन पुणे को कहा जाता है। मसालों का बगीचा का केरल, और आपका भारत का पिट्सबर्ग आपका जमशेदपुर को कहा जाता है। क्लियर है? आगे बढ़े। मसाला सबसे ज्यादा होता है जी केरल में, आगे हम पढ़ेंगे हम कृषि में तो देखेंगे उसे। तो इन सब सारी चीजों को याद रखना जरूरी है, परीक्षा उपयोगी बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। क्लियर। अब जो है अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुनियोजित राजधानी नगर नहीं है? तो सबसे पहले ये जाने कि सुनियोजित राजधानी किसे कहा जाता है। साथियों आप हमारे छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? आपका नवा रायपुर। तो नवा रायपुर को क्या किया गया है? सुनियोजित रूप से एक दूसरे को 90 डिग्री में काटती हुई सड़कें, ऐसा नहीं है, मैं आपको धौलावीरा की जानकारी दे दे रहा हूं। तो धौलावीरा भी अपने समय में एक सुनियोजित शहर था। तो आपका देखा जाए तो नया रायपुर को बनाया गया है राजधानी के तौर पे, और वहाँ का अगर देखें आप टाउन एंड कंट्री प्लानिंग तो बेहतर तरीके से और बहुत ही बेहतर वहाँ की रोडें बनी है, चौड़ी चौड़ी सड़क बनी है। तो वो ऐसे ही पूछ रहा है कि सुनियोजित राजधानी कौन सी नहीं है। तो चंडीगढ़ सबसे प्रथम आपकी सुनियोजित राजधानी के रूप में भारत में आती है। फिर उसके बाद भुवनेश्वर है जो कि उड़ीसा की राजधानी, इसे भी सुनियोजित राजधानी बनाया गया है। देन गांधीनगर जो है आपका गुजरात की राजधानी है, तो गांधीनगर जो है आपका क्या कहलाएगा, सुनियोजित राजधानी। तो बेंगलुरु जो है वो सुनियोजित राजधानी नहीं है। क्लियर है, आगे बढ़े। सिलिकॉन वैली इलेक्ट्रॉनिक शहर किसे कहा जाता है, बेंगलुरु को कहा जाता है। क्लियर, याद रखिएगा। देन उसके बाद अगला है प्रश्न क्रमांक 16, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत के निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो याद रखिएगा साथियों कि भारत का जो लेह है जो कि लद्दाख में स्थित है, जो कि केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, वो सबसे बड़ा जिला है। क्लियर है। और अगर कहेगा कि सबसे छोटा जिला अगर कहेगा तो माहे है, जो कि पुडुचेरी, जो कि केंद्र शासित प्रदेश है हमारे देश का, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में एक प्रदेश है कि आपका पुडुचेरी, उसका जो है राज्य है कौन आपका, माहे। क्या याद रखना है, माहे। क्लियर है, सबसे छोटा जिला। क्लियर, आगे बढ़े। भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का 2.4% है, मैंने आप लोगों को बता दिया। ठीक है भाई, क्यों बता रहे हो इसे तो, अच्छा प्रश्न है, आगे बढ़ते हैं। परंतु इसकी संपूर्ण मानव जाति 16% जनसंख्या, 17% जनसंख्या, 18% जनसंख्या और 28% जनसंख्या। तो मैं बताया था कि कंफ्यूज नहीं होना है। 17% जनसंख्या इसका जो है आपका कहाँ निवास करती है, भारत में निवास करती है। और जितने क्वेश्चंस आप लोगों को कराए जा रहे हैं वो पिछली कक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं, याद रखिएगा साथियों। व्यापम और जो है आपका वनडे एग्जाम में इन सभी परीक्षा प्रश्नों को पूछा गया है। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है, भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चीन तीन देशों से मिलती है? आज देख लेते हैं भाई, अरुणाचल प्रदेश चीन और आपका भूटान से मिलता है बस। मेघालय देखें तो आपका मेघालय बांग्लादेश वाले क्षेत्र में मिलता है। पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल जो है आपका भूटान से भी मिलता है और साथ में जो है आपका हाँ भूटान से मिलता है या बांग्लादेश से मिलता है। सिक्किम, ये होगा इसका आंसर। सिक्किम जो है आपको बताया मैंने, नेपाल से जो है अपने राइट साइड मिलेगा, फिर लेफ्ट साइड जो है उसके पीछे मिलेगा आपका भूटान से, और उसके ऊपर में जो है आपका चाइना है, चाइना है, ठीक है, चाइना नहीं है, चाइना है। क्लियर है, आगे बढ़े। तो यहाँ देखिए ये सिक्किम है जो कि आपका नेपाल से भी मिलता है, चाइना से भी मिलता है और आपका भूटान वाले क्षेत्र से भी मिलता है। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है, भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफल अनुसार उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? तो याद रखिएगा साथियों, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के बाद उत्तर प्रदेश है, देन उसके बाद गुजरात है, तो चौथा स्थान है। तो हमें याद होना चाहिए कि सबसे बड़ा राज्य कौन सा है आपका भौगोलिक दृष्टिकोण से, तो आपका कहलाएगा कौन सा, राजस्थान। क्लियर, राजस्थान होगा और आपका चौथे नंबर में आता है उत्तर प्रदेश। तो इस प्रकार से क्रम भी हमें याद रखना है। तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, फिर उसके बाद है आपका महाराष्ट्र, फिर उसके बाद आपका आता है उत्तर प्रदेश। लेकिन अगर देखें जनसंख्या के दृष्टिकोण से तो सबसे ज्यादा जनसंख्या यही निवास करती है। आगे बढ़ते हैं, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? तो याद रखिएगा गोलगुंडा, गोलकुंडा के खदानों से निकला गया आपका कोहिनूर का हीरा इसी राज्य से निकला था। और किस राज्य से निकला था तो आइए बताएं, आंध्र प्रदेश के राज्य से, और आंध्र प्रदेश को कहा जाता है आपका भारत का कोहिनूर। तो इस प्रकार से हमें प्रश्न करते हुए आगे बढ़ना है। आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी और इसे बेहतर तरीके से मैपिंग करके करेंगे आप लोग और जो है अपना एक स्तर बेहतर बनाए रखेंगे। इसी के साथ इजाजत चाहूंगा साथियों, जय हिंद, जय भारत।